नमस्कार, बिहार की बात में आपका स्वागत है। मैं हूं पंकज कुमार। इन दिनों प्रशांत किशोर की राजनीति बिहार में काफी उफान पर है और सवाल यह है कि प्रशांत किशोर की राजनीति के को लेकर चाहे एन डी ए हो या महागठबंधन, दोनों अपने तरह के दावे कर रहे हैं। सवाल ये उठ रहा है कि कई महागठबंधन के नेता ये कह रहे हैं कि प्रशांत किशोर के पास इतने पैसे कहां से आ रहे हैं, कौन फंडिंग कर रहा है, प्रशांत किशोर क्या बीजेपी की बी टीम है। वही चर्चा ये भी है कि प्रशांत किशोर के बढ़ते कद को और उनकी पार्टी के बढ़ते कदम को देखते हुए एन डी ए बिहार में जल्दी चुनाव कराना चाहती है। दरअसल चुनाव इसलिए कराना चाहती है क्योंकि एन डी ए समझ रही है कि प्रशांत किशोर को अगर समुचित समय मिल गया तो एक बड़ी राजनीतिक ताकत के रूप में उभर सकते हैं, इसलिए जब तक वो बड़ी राजनीतिक ताकत के रूप में ऑर्गेनाइज हो, जल्दी से जल्दी चुनाव करा लिया जाए, जिसका भरपूर फायदा एन डी ए को मिलेगा। आखिरकार एन डी ए में चल क्या रहा है और प्रशांत किशोर ने एन डी ए और महागठबंधन दोनों की नींद उड़ा क्यों दी है? वजह यह है कि अगर आप tejashwi yadav की भी बात करें तो पंद्रह अगस्त के बाद tejashwi yadav भी बिहार की यात्रा पर निकल रहे हैं। tejashwi yadav के कई लोग, कई समर्थक, कई नेता प्रशांत किशोर की पार्टी में शामिल हो चुके हैं। वहीं अगर कल की बात करें तो कल जे डी यू ने आर जे डी के कई नेताओं को अपनी पार्टी में शामिल करा है। यह खेल शुरू हो चुका है और tejashwi yadav इससे खासे परेशान भी है, लेकिन परेशानी एन डी ए में भी है। एन डी ए को भी लग रहा है कि प्रशांत किशोर से कम से कम नुकसान हो, इसलिए जल्दी से जल्दी चुनाव कर लिया जाए। और मेरे पास जो सूत्रों से खबर है वो ये है कि बीजेपी में चुनाव को लेकर के हलचल तेज हो गई। आखिर क्या कुछ हो रहा है हम आपको बताएंगे। पहले आइए सुनते हैं tejashwi yadav और प्रशांत किशोर एक दूसरे का जवाब कैसे दे रहे हैं और फिर हम शुरू करेंगे चर्चा।
तो सारे लोग जरा सोच के बताइए कि क्या जन सुराज में पद के लिए, चुनाव लड़ने के लिए पढ़ाई और डिग्री क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? होना चाहिए, बिल्कुल। भाई जब हम सभा कराते हैं लोग कहता है भैया होना ही चाहिए, और सभा खत्म होता है कहता है ना भैया कम कर दीजिए ना तो आधा आदमी छटा जाएगा।
हम बोले हैं एक घंटा, एक घंटा शांति से रहिए। अब आपने कहा नहीं, पढ़ाई का क्राइटेरिया होना चाहिए, क्योंकि बिहार के लोग दसवां फेल लोगों से के नेतृत्व में काम नहीं करना चाहते। हम दसवां बोले हैं, नौवां नहीं बोले हैं, नौवां नहीं बोले हैं। क्या बोले हैं? दसवां बोले हैं कि नौवां बोले हैं?
आने का अधिकार है, सबको अपनी बात रखने का अधिकार है, तो इस तो अच्छी बात है। और कोई किसी को बोलता रहता है, बोलते रहते तो उससे क्या फर्क पड़ता है। लेकिन डेमोक्रेसी में, लोकतंत्र में ये खूबसूरती है कि सब कोई जो है अपना पक्ष को रख सकते हैं, तो सबका स्वागत है।
जी हाँ, तो आपने देखा tejashwi yadav के ऊपर ऊपर भले ही prashant kishor का कटाक्ष हो, लेकिन tejashwi yadav बहुत ही मैच्योर तरीके से जवाब दे रहे हैं। वो कह रहे हैं कि डेमोक्रेसी में सबको अधिकार है, वो अपनी बातें रख सकता है। लेकिन prashant kishor की इस बात से आर जे डी को काफी तिलमिली मचती है। आर जे डी के कई नेता बेफर उठते हैं और दरअसल prashant kishor हर सभा में इसकी चर्चा जरूर करते हैं कि क्या आप नौवीं फेल या अभी वो कह रहे हैं दसवीं फेल लोगों के हाथ में अपने बच्चों का भविष्य देंगे। सवाल यह उठता है कि prashant kishor की इस बात को बिहार की जनता एक्सेप्ट करेगी? क्योंकि हमें यह भी नहीं भूलना चाहिए कि एक नेता तमिलनाडु के काफी चर्चा में रहे जोरदार एडमिनिस्ट्रेशन के लिए और वो सातवीं पास थे। हमें यह भी नहीं भूलना चाहिए। तो लोकतंत्र में कई बार यह जरूरी नहीं होता है कि आप बहुत पढ़े लिखे हो तभी काबिल हो, ऐसी भी बात नहीं है। पर बड़ा सवाल यह उठता है कि जनता किस पर विश्वास करती है, जनता कौन से वादों पे ज्यादा भरोसा दिखाती है? क्योंकि अगर आप पिछले चुनाव की बात करें तो तकरीबन बारह हजार कम वोट पाने की वजह से tejashwi yadav मुख्यमंत्री नहीं बन पाए, नहीं तो tejashwi yadav मुख्यमंत्री की कुर्सी पर होते। पर सवाल यह उठ रहा है कि अब जो prashant kishor एक राजनीतिक ताकत के रूप में उभरते जा रहे हैं, उसकी चिंता एन डी ए को भी सताने लगी है। क्योंकि मेरे पास जानकारी है एन डी ए में चुनाव की चर्चा होने लगी है। कहा यह जा रहा है कि चुनाव कभी भी हो सकता है। सवाल यह उठ रहा है कि जो nitish kumar पहले भी चुनाव को लेकर के बातें किया करते थे। पहले उन्होंने लालू प्रसाद से भी बात की थी कि जल्दी चुनाव होना चाहिए, पर लालू प्रसाद ने कहा था यह अच्छा नहीं होगा। फिर जब एन डी ए में आए फिर एक चर्चा तेज हुई कि nitish kumar जल्दी चुनाव चाहते हैं क्योंकि तैंतालीस विधायक के साथ nitish kumar सहज महसूस नहीं कर रहे हैं। पर सवाल यह उठ रहा है कि बीजेपी के प्रदेश इकाई के बड़े नेताओं में इस बात की चर्चा है कि चुनाव कभी भी हो सकता है और चुनाव जल्दी इसलिए होना चाहिए क्योंकि prashant kishor बड़ी राजनीतिक ताकत के रूप में उभर सकते हैं। उनको जितना वक्त दीजिएगा वो उतने ही मजबूत होंगे, इसलिए जल्दी चुनाव करा लिया जाए और उसका परिणाम एन डी ए के पक्ष में होगा। इस बारे में हम चर्चा करने जा रहे हैं। हमारे साथ जुड़ रहे हैं कुछ मेहमान जिनसे हम आपका परिचय करा दें। हमारे साथ जुड़ चुके हैं प्रवक्ता जनसुराज पार्टी की प्रीति नंदनी, आपका बहुत स्वागत है प्रीति। हमारे साथ जुड़ रहे हैं आर जे डी के प्रवक्ता प्रमोद कुमार सिन्हा, आपका बहुत स्वागत है प्रमोद जी। हमारे साथ जुड़ रहे हैं मनीष पांडे, प्रवक्ता बी जे पी, आपका बहुत स्वागत है मनीष जी। और हमारे साथ जुड़ रहे हैं वरिष्ठ पत्रकार जो बिहार की राजनीति पर पैनी नजर रखते हैं विनय कुमार जी, हमारे साथ जुड़ रहे हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। मनीष जी, चर्चा बड़ी तेज उठ रही है और चर्चा तेज ये उठ रही है कि prashant kishor को ज्यादा वक्त दिया नहीं जाना चाहिए और ज्यादा वक्त नहीं दिया जाना चाहिए, इसलिए जल्दी चुनाव करा लिया जाना चाहिए। क्या आप भी prashant kishor से डर गए हैं?
पंकज जी, आपको, पूरे पैनल को और आपके दर्शकों को नमस्कार। सावन की तीसरी सोमवारी की ढेर सारी शुभकामनाएं। और आपने जो आज विषय छेड़ा है, तो कहाँ डर है, कहाँ संशय है, कहाँ स्ट्रगल है, कहाँ चुनौतियां हैं। भाई, मैं तो सिर्फ देख रहा हूं कि बिहार की राजनीति में जब लोगों से ये वादे किए जाते हैं कि आज हॉल में जितने लोग बैठे हैं, एक साल के बाद वो सभी सदन के सदस्य होंगे, तो मैं भारतीय राजनीति के इतिहास में जाना चाहता हूं। और पंकज जी, मैं तो यही कहूंगा कि यह वादा तो मुझे लगता है गांधी जी ने भी किसी से नहीं किया होगा। और कितना भी बड़ा कोई भी गॉडफादर हो राजनीति का, आज तक मैंने नहीं सुना कि राजनीति का कोई गॉडफादर कभी भी अपने फॉलोअर से ये वादा किया हो कि इस हॉल में जितने लोग बैठे हैं एक साल के बाद सभी लोग ए, सदन के सदस्य होंगे, या दावे के साथ, गारंटी के साथ कहते हैं।
अब आपने अगर उस विषय पे बहस बुलाई है तो मैं भी वही बात कहूंगा कि सभी लोगों को लोकतंत्र में राजनीति करने का अधिकार है, सभी लोगों को वादे करने का, अपना मैनिफेस्टो बनाने का अधिकार है। अगर प्रशांत जी ने भी यह काम किया है तो उनको मुबारक, पूरी पूरी शुभकामनाएं हैं। अच्छा है, बिहार के हक, हक में, बिहार के हित में अगर कुछ बेहतर हो तो उसमें क्या परेशानी। मुझे नहीं लगता है कि यह कोई बहुत ज्यादा परेशानी का विषय है। और भारतीय जनता पार्टी की जहां तक बात आप कहते हैं, आपने कहा भारतीय जनता पार्टी डर गई है, तो देखिए मैं एक बात बड़ा स्पष्ट कहूंगा, भारतीय जनता पार्टी को पूरा आज की तारीख में पूरा विश्व राष्ट्रीय रा, मतलब रा, विश्व वैश्विक राजनीति में जो लोग हैं, जो नेता हैं, जो राजनीतिक दल हैं, आपको याद होगा दो हज़ार चौदह के बाद पंकज जी फ्रांस में चुनाव हुए थे, अमेरिका में चुनाव हुए थे, कई देशों में चुनाव हुए थे, तो वहां का मुद्दा मुख्य राष्ट्रीय मुद्दा था और उस मुद्दे पर चुनाव लड़े गए थे। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी को आज पूरा विश्व फॉलो करता है, भारतीय जनता पार्टी का नेता को पूरा विश्व फॉलो करता है।
नहीं, एकदम करता है, एकदम करता है, ए, ए, एक एक एकदम करता है।
भारतीय जनता पार्टी को जरूरत नहीं है किसी को फॉलो करने की और किसी से डरने की, क्योंकि पूरी तरीके से पंकज जी कार्यकर्ता बेस्ड पार्टी है, ऑर्गेनाइजेशन।
मनीष जी, मनीष जी, मनीष जी, मेरा मेरा
जी जी पंकज
मेरा सवाल बहुत सीधा है। सवाल मेरा सीधा यह है कि पिछले बीस साल से तकरीबन nitish kumar मुख्यमंत्री, बीच में छह महीना जीतन राम मांझी का हटा दीजिए तो nitish kumar मुख्यमंत्री हैं, वो चाहे आपके साथ हो या चाहे कुछ समय के लिए आर जे डी के साथ हो। आपको नहीं लगता बिहार की जनता तीसरी शक्ति की ओर देख रही है? बिहार की जनता एक विकल्प की ओर दिख रही है और विकल्प के तौर पर prashant kishor की पार्टी बड़ी तेजी से उभर रही है। इसकी चिंता आपको भी सता रही है, nitish kumar को भी सता रही है, इसलिए चुनाव जल्दी कराने की बात उठ रही है। क्या इस बात की जानकारी है आपको?
पंकज जी किसने चिंता जाहिर की है आपके सिवा? आप यहाँ डिबेट पर बैठ के जबरदस्ती चिंता जाहिर करवा रहे हैं तो अच्छी बात है, डिबेट का यह मुद्दा है, विषय है, होना चाहिए। किसने चिंता जाहिर की भाई? मैं तो यही कहता हूं, जिसको विधायक बनने की जल्दीबाजी होगी, जिसको सांसद बनने की, अब प्रशांत जी ने कहा मैं मुखिया बनाऊंगा, मैं जिला परिषद बनाऊंगा। मुझे याद है मेरी माँ जिला परिषद थी और प्रशांत जी जो थे वो मुख्यमंत्री नीतीश जी के साथ थे, सलाहकार थे। उन्होंने बिहार के सारे जिला परिषदों की एक बैठक बुलाई थी, लंबी चौड़ी बातें की थी, मुझे याद है वो दिन भी। तो देखिए, जो व्यक्ति किसी को कहेगा कि मैं विधायक बना दूंगा, सांसद बना दूंगा, मेरे साथ आओ, मैं गारंटी लूंगा, तो ये चौदह करोड़ की आबादी में क्यों नहीं लोग जाएंगे जिनको विधायक सांसद बनना होगा। लेकिन जिसको एक कार्यकर्ता बनना है, जिसको संजीदा रहना है, जिसको जनता के साथ रहना है और जो जानता है कि विकास कैसे होगा, वो जहां है वहां संतुष्ट रहेगा, मुझे यही लगता है पंकज।
नहीं, पर आप चुनाव की बात पे कुछ बोले नहीं, आपने जवाब नहीं दिया कि चुनाव जल्दी बिहार में होने जा रहा है क्या? आपकी पार्टी ने कहा है तैयारी करिए।
क्यों होगा चुनाव, किस बात के लिए पंकज जी, क्यों होगा चुनाव समय से पहले? मुझे तो ऐसा कोई चीज कुछ भी नहीं दिख रहा जिससे कि समय के पहले, जब जनता ने पांच वर्षों का मैंडेट दिया है, आप मुझे बताइए तो पहले क्यों होगा? जनता के निर्णय के खिलाफ जाने की ऐसी राजनीतिक जरूरत क्या पड़ गई बिहार को, जब केंद्र में हमारी सरकार है, जनता दल यू के समर्थन से सरकार है और बिहार में भी हम एक साथ हैं।
चलिए चलिए,
तो मुझे नहीं लगता कि इसके अलावा कोई स्टोरी, कोई स्क्रिप्ट दूसरा लिखने की कोई जरूरत है।
नहीं, मे, मेरे पास जो जानकारी है वो ये है कि प्रशांत किशोर को ज्यादा समय नहीं देना है, इसीलिए जल्दी चुनाव करा लिया जाना चाहिए।
देखिए प्रशांत किशोर प्रशांत किशोर
मुझे लगता है इस मुझे लगता है अब मैं आर जे डी के प्रवक्ता के पास जाऊं, क्या आप लोग परेशान हैं प्रमोद कुमार सिन्हा जी? आपको लग रहा है कि एक ऑल्टरनेटिव जनता को मिलने जा रहा है? एन डी ए में तो परेशानी है, एन डी ए के शीर्ष नेता इस बारे में सोच रहे हैं। क्या आपके ऊपर जो लगातार प्रशांत किशोर हमले करते हैं कि क्या दसवीं फेल के हाथों में आप अपने बच्चों का भविष्य देंगे क्या? ये मैं नहीं कह रहा हूं, मेरे शब्द नहीं है, मैं बार बार ये कह रहा हूं, इसलिए मैं बाइट सुनाया हूं। मेरा तो इस बात पे भरोसा है, इसीलिए मैंने जब ओपनिंग रिमार्क दिया तो एक नेता दक्षिण से आते थे, सातवीं पास थे और आज भी उनके एडमिनिस्ट्रेशन की चर्चा है। पर सवाल यह उठ रहा है कि जिस तरीके से प्रशांत किशोर इसको मुद्दा बना रहे हैं, क्या आपको लग रहा है कि प्रशांत किशोर से आपको बहुत ज्यादा नुकसान होने जा रहा है? क्योंकि आपके बिहार के अध्यक्ष ने भी तो इस पर चिंता जाहिर की है, उनका लेटर सार्वजनिक हुआ है, कई नेता आपकी पार्टी से उनकी पार्टी में जा चुके हैं। आपका क्या कहना है इस पर?
देखिए पंकज जी, सबसे बड़ी बात है कि लोकतंत्र में तो सबको चुनाव लड़ने का अधिकार है, राजनीतिक पारी खेलने का अधिकार है, और कोई भी पार्टी अगर बना करके चुनाव लड़ना चाहते हैं तो उससे हम लोगों को कोई दिक्कत, कोई आपत्ति नहीं है, लोकतंत्र है। सबसे पहली बात तो ये है। दूसरी बात आपने जो कहा कि प्रशांत किशोर जी का ही जो बाइट आपने सुनाने का काम किया, तो उन्होंने जो बाइट सुनाया या उन्होंने जो कटाक्ष किया, आपने देखा हमारे आदरणीय नेता तेजस्वी प्रसाद यादव जी ने भी उस पर ज़्यादा कोई तवज्जो देने का काम नहीं किया। और क्यों नहीं किया, इसको समझने की जरूरत है। मात्र नौ अगस्त दो हज़ार बाईस को जब बिहार में महागठबंधन की सरकार बनती है और सत्रह माह की अल्पकाल की सरकार बनती है, तो जो हमारा कमिटमेंट था आदरणीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी ने दो हज़ार बीस के बिहार विधानसभा के चुनाव में जो जनता से वायदा करने का काम किया था, और उसी वायदा को लेकर के जब सरकार बनी, चूंकि दो हज़ार बीस के बिहार विधानसभा के चुनाव में मात्र बारह हज़ार वोट के अंतर से हम लोग पिछड़ गए पिछड़ गए या शासनादेश के आदेश पर कई सीटों को जो है दस ग्यारह वोटों से हराया गया।
तो खैर नौ अगस्त दो हज़ार बाईस को जब सरकार बनी तो हम जो हमारा जो एजेंडा था, जो हमारा कमिटमेंट था बिहार की जनता के साथ, उस पर तेजी से हम लोगों ने काम किया। और मात्र सत्रह माह की सरकार में आपने देखा कि लगभग पाँच लाख सरकारी नियुक्तियां देने का काम किया गया। उसके अलावा देखिए I T policy, tourism policy, sports policy, उसके अलावा देखिए कि रात के दो बजे, एक बजे, तीन बजे भोर तक हमारे नेता आदरणीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी तमाम जगहों पर खास करके अस्पतालों का औचक निरीक्षण करते थे। मतलब कहने का मतलब साफ है कि वो काफी तेजी से बिहार के विकास के लिए काम करने पर आ, थे। दो हज़ार पंद्रह में भी महागठबंधन की जब सरकार बनी थी और हमारे नेता आदरणीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी उप मुख्यमंत्री बने थे, तो उस समय आप देखिए बहुत सारी ऐसी योजनाएं थी जो युवाओं के हित में थी। जैसे स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड देख लीजिए, स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम देख लीजिए, बेरोजगारी भत्ता देख लीजिए, स्टार्टअप नीति देख लीजिए, और जो सुदूरवर्ती इलाका था उससे बिहार की राजधानी तक पांच घंटे में कैसे पहुंच पथ हो, उसकी वो चिंता कर रहे थे। वो जब ब्रिटेन गए थे तो वहां की सड़कों को और बिहार की मतलब उस तरह की व्यवस्था करना चाह रहे थे वो।
देखिए देखिए प्रमोद जी, आप अपने हाँ हाँ हाँ
ये ये एक से हम आपकी बात पर आ जा रहे हैं सर, आपकी बात पर हम आ रहे हैं, हम समझ रहे हैं, चूंकि ये इतनी बातें इसलिए हमको कहना जरूरी था कि हमारे नेता नहीं नहीं बिहार बिहार की जनता की जो,
नहीं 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 ये देखिए नहीं, मैं बीच में आपको इसलिए टोक दे रहा हूं, आपको बीच में इसलिए रोक दे रहा हूं कि कि ब्रिटेन की सड़क और फिर उससे काफी ज्यादा प्रेरित हुए तेजस्वी जी, तो आप अपने पंद्रह साल के कार्यकाल को भी याद करिए जिसमें सड़क में गड्ढा था या गड्ढे में सड़क था, इसके लिए भी आप जाने जाते हैं।
बिल्कुल बोलिए, आप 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 बोल लीजिए, आप बोल लीजिए,
आप उस बयानों में मत फंसिए।
इसका भी इसका भी जवाब ले लीजिए पंकज जी।
हाँ हाँ, मैं वही कह रहा हूं। ये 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 और दूसरी बड़ी बात, जो जे डी यू में अभी दो दिन पहले ही संजय झा का इंटरव्यू किया था, उन्होंने बड़ा साफ शब्दों में कहा कि अरे शिक्षक की नौकरी nitish kumar ने दी, शिक्षा मंत्री उनके दो दो महीने मंत्रालय में आते नहीं थे, शिक्षा मंत्री का साइन तक नहीं है, उस फाइल पे साइन nitish kumar का है। और जब जब जो गांधी मैदान में इसकी नियुक्तियां बांटी जा रही थी तो खुद tejashwi yadav कह रहे थे कि अरे nitish kumar की जय जयकार करिए, इन्होंने इतनी नौकरियां दी हैं। और अब भी अब आर जे डी कहती है हमने नौकरी दी है। तो सवाल यह है कि नौकरी पे क्रेडिट आप और जे डी यू के बीच में चल रहा है, एन डी ए के बीच में चल रहा है, पर एन डी ए इसको एक्सेप्ट नहीं करता है। और जनता ने लोकसभा चुनाव में आपको बता दिया कि वो आपको किस तरीके से पसंद कर रहा है। बड़ा सवाल यह है, आप उस पर आइए कि क्या प्रशांत किशोर को आप बड़ी राजनीतिक ताकत मानते हैं? मैं सीधा सवाल आपसे कर रहा हूं।
देखिए पंकज जी, आपने कुछ बातें कही, उसके बाद जो है हम इस पर जवाब देंगे। जो लास्ट आपका वर्ड था, लास्ट जो क्वेश्चन था, आप ज, जनता दल यूनाइटेड क्या कहेगी कि तेजस्वी अगर वो दो हज़ार बीस में अगर वो देना चाहती दस लाख सरकारी नियुक्तियां, तो दो हज़ार बीस में सरकार बनी थी तो दो हज़ार बाईस नौ अगस्त तक क्या कर रही थी, ये बतलाने का काम कीजिए। ये दूसरी बात है कि जो हमारा विभाग है, अगर कैबिनेट में कोई प्रस्ताव तो विभागीय प्रस्ताव ही जाता है ना, अलग अलग विभाग से ही प्रस्ताव तो जाता है कैबिनेट में, उस पर डिस्कशन होता है और अंतिम मुहर जो है माननीय मुख्यमंत्री का होता है। ये बतलाने की जरूरत थोड़े है, जो प्रक्रिया है वो प्रक्रिया है, लेकिन दृढ़ इच्छा शक्ति जो थी वो हमारे नेता आदरणीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी। और देखिए, मैंने पहले ही कहा, चाहे प्रशांत किशोर हो या कोई भी हो, दो हज़ार बीस के बिहार विधानसभा के चुनाव में आप देख लिए, जनता दल यूनाइटेड और भारतीय जनता पार्टी एक साथ थी, कई और दल उनके साथ थे, बावजूद जो है हम लोग मात्र बारह हजार वोट के अंतर से हम लोग आ, सरकार नहीं बना पाए। और आप जो दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव की जो बात आप कर रहे हैं, तो बिहार में पुनः राष्ट्रीय जनता दल मत प्रतिशत के हिसाब से एक नंबर की पार्टी बन के उभरी। राष्ट्रीय जनता दल का पंद्रह प्रतिशत जो मत दो हज़ार उन्नीस में मिला था वो साढ़े बाईस प्रतिशत मिलने का काम हुआ, जबकि भारतीय जनता पार्टी का चौबीस प्रतिशत मिला था दो हज़ार उन्नीस में और वो बीस प्रतिशत पर आ गई। बाईस प्रतिशत मिला था जनता दल यूनाइटेड को, वो साढ़े अठारह प्रतिशत पर आ गया। तो बिहार की जनता ने हमको नकारने का काम नहीं किया, हमारे मत प्रतिशत में भारी इजाफा हुआ। ये अलग बात है कि कई ऐसी सीटें थी जहां तीन लाख चालीस हजार से दो हज़ार उन्नीस में हारे थे, साढ़े चार लाख वोटों से हारे आ, हारे थे, वहां हम लोग सीटों का मार्जिन इक्कीस हजार और पचास हजार के आसपास करने का काम किया। कई ऐसे सीटें थी जो जहां तेरह हजार के मात्र अंतर से हम लोग हारे हैं। तो सीटों की गणना में फिर भी हम लोग एक सीट पर थे, महागठबंधन एक सीट पर था, लेकिन महागठबंधन नौ सीट पर जाने का काम किया। वो लोग उनचालीस सीट पर थे, वहां से वो तीस सीट पर आने की आने आने का काम किए। तो बिहार की जनता ने तो जन, जनता का जो विश्वास था वो तो हमारे ऊपर आया, महागठबंधन के ऊपर आया, क्योंकि मत प्रतिशत में भारी इजाफा हुआ राष्ट्रीय जनता दल का।
दिया ये बात।
और कोई भी जितने भी लोग हैं और दल भी अगर आना चाहे तो बिहार की राजनीति में चुनाव लड़ना चाहे बिहार विधानसभा में, तो वो लड़े, उनके लिए क्या दिक्कत है। हम लोग उन सब चीजों से घबराने वाले नहीं हैं। और राष्ट्रीय जनता दल जो है वो कार्यकर्ताओं की पार्टी है, विचार की पार्टी है, और जो व्यक्ति राष्ट्रीय जनता दल के विचार से जुड़े हुए हैं वो।
चलिए, आ, आ, ब, ब, बिल्कुल आपने अपनी बात रख दी। मैं मैं जाना चाहूंगा, प्रवक्ता जनसुराज पार्टी प्रीति नंदनी हमारे साथ हैं। प्रीति, सीधा सा सवाल है, जनता आपको क्यों चुने? क्या आपको लग रहा है कि जनता अब आपको विकल्प के रूप में देखने लगी है? आखिरकार प्रशांत किशोर जो बात कह रहे हैं और प्रशांत किशोर पर आरोप आर जे डी लगातार लगाता है कि आप बी जे पी की बी टीम है।
बिल्कुल, मैं आपके सवाल पर आऊंगी।
और आर जे डी के कई सारे प्रवक्ता प्रशांत किशोर पांडे कहकर बुलाते हैं। मैं चाहूंगा कि इस सारी बातों का आप जवाब दें कि पांडे कहने का मतलब है कि भाई नेता पंडित हैं, पहले से जान लीजिए। तो ये कहने का जाति पर चुनाव लाने का आर जे डी प्रयास करती है। मेरे पास जो जानकारी है कि एन डी ए में भी चर्चा है कि प्रशांत किशोर को ज्यादा समय मत दो, नहीं तो प्रशांत किशोर और मजबूत होंगे और बड़ी राजनीतिक ताकत हो सकते हैं। पर मैं आपसे एक बार फिर से सवाल कर रहा हूं कि जनता आपको क्यों चुने? क्योंकि जनता एक तरफ दिल्ली में अरविंद केजरीवाल को भी चुन चुकी और अरविंद केजरीवाल को जिन वादों पर चुनी थी, क्या आपको लगता है कि अरविंद केजरीवाल उन वादों पर खड़े उतरे? उन्होंने एक वैकल्पिक राजनीति देने की बात की थी, उस पर वो खड़े तो उतर नहीं पाए। वो ठीक उसी तरह पॉलिटिकल पार्टी की तरह काम करने लगे जैसे अन्य पॉलिटिकल पार्टीज काम करती। तो कई बार सवाल यह भी उठता है कि कहीं प्रशांत किशोर बिहार के दूसरे केजरीवाल तो बनने नहीं जा रहे।
मैं आपके सभी सवालों का जवाब दूंगी और उससे पहले मैं आप सभी के सामने हमारे जो साथी बैठे हैं दूसरे अन्य पार्टियों से, उनकी बातों से ही मैं कुछ बात जोड़ना चाहती हूँ। जैसा कि भाजपा के प्रवक्ता ने कहा कि हमारी पार्टी विश्व स्तरीय पार्टी, उनकी चर्चा विश्व भर में है। तो बीस साल से दो हज़ार चौबीस तक, दो हज़ार पाँच दो हज़ार चौबीस तक कम से कम बीस साल सरकार में भाजपा भी रही है, फिर बिहार की हालत ऐसी क्यों है? क्यों बिहार की चर्चा अशिक्षा, बेरोजगारी, पलायन के लिए की जाती है? इसका जवाब भी देना चाहिए हमारे साथी जो भाजपा से आए हुए हैं। उसके बाद मैं आर जे डी की भी बात करना चाहूंगी। उनका कहना है कि हमारी पार्टी बहुत पुरानी पार्टी है, बहुत मजबूत पार्टी है और इस तरीके से कई चुनावों में उसने ये साबित भी किया है। तो आप भी तो पंद्रह साल सरकार में रह चुके हैं, तो आखिर ये बदहाली बिहार में क्यों आई? एक विकल्प की जो जरूरत आज हम महसूस कर रहे हैं, पूरा बिहार महसूस कर रहा है, इसकी जरूरत क्यों पड़ी? जब आप सभी इतना अच्छा काम कर रहे होते तो शायद प्रशांत किशोर को अपना सब कुछ छोड़ करके रोज गांवों में, सड़कों में धूल फांकने की जरूरत नहीं पड़ती। प्रशांत किशोर क्या बोलते हैं, उनके एक बात को पकड़ लिया जाता है, उसी पर चर्चा की जाती है। मैं चाहती हूँ कि उनके दो साल के जो सफर रहे हैं, जिस तरीके से वो धूप में, गर्मी में, पानी में गांव-गांव घूम रहे हैं, लोगों की समस्याओं को सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, उनको जोड़ने का प्रयास कर रहे हैं, उसे भी समझा जाना चाहिए कि आखिर ऐसे क्या मुद्दे हैं बिहार में कि आज एक व्यक्ति को इतना बड़ा अभियान चलाने की जरूरत पड़ी है। अभी तो जन सुराज पार्टी बनी भी नहीं है और आप देखिए अन्य पार्टियों में घबराहट शुरू हो गई है। हमने कुछ कुछ दिन पहले ही देखा किस तरीके से आर जे डी मुख्यालय की तरफ से पत्र जारी किया गया। ये साबित करता है कि उनके भीतर भी ये घबराहट है कि कहीं ना कहीं प्रशांत किशोर और जन सुराज
लगता है नेटवर्क का प्रॉब्लम हो गया और इनकी बात बीच में ही रह गई। विनय कुमार जी के पास जाना चाहूँगा। क्या विनय जी, आप जन स्वराज पार्टी को बड़े पॉलिटिकल फोर्स के तौर पर देख रहे हैं? क्योंकि मेरे पास तो ये जानकारी है कि एन डी ए में चर्चा हो रही है, nitish kumar जल्दी चुनाव कराना चाहते हैं और जल्दी चुनाव इसलिए कराना चाहते हैं कि प्रशांत किशोर को ज़्यादा वक्त नहीं मिले एक पॉलिटिकल पार्टी के तौर पर अपने आप को ऑर्गेनाइज करने के लिए। और nitish kumar को ये लग रहा है कि हमारे खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी भी एक फैक्टर है और उस फैक्टर को कमजोर करने के लिए हमें जल्दी से जल्दी चुनाव कराना चाहिए, क्योंकि प्रशांत किशोर एन डी ए को भी ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकते हैं। ये एक सवाल उठ खड़ा हो रहा है। तो मैं विनय जी आपसे पूछना चाहूंगा कि आप क्या देख पा रहे हैं कि जन स्वराज पार्टी एक बड़े राजनीतिक ताकत के तौर पर बिहार में उभर रही है?
नहीं, देखिए, जहां तक है जन स्वराज पार्टी है तो इसने जगाने का काम किया है, निश्चित रूप से बिहार की जनता को जगाने का काम किया है और कहीं ना कहीं इसमें प्रशांत किशोर सफल होते दिख रहे हैं। जिस तरह का उत्साह उनकी मीटिंग में दिखाई पड़ता है और पिछले बत्तीस तैंतीस सालों से बड़े भाई छोटे भाई की बिहार में सरकार रही है। lalu yadav, राबड़ी देवी, nitish kumar, इन्हीं की सरकार रही है। कुछ अवधि के लिए, कालखंड के लिए जीतन राम मांझी जरूर रहे, लेकिन वो भी उनके बारे में तो खुद जीतन राम मांझी भी कहते थे कि मुख्यमंत्री निवास में हम अपना अपने मर्जी से एक काम भी नहीं तोड़ सकते थे। तो मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी कुछ समय के लिए रहे। तो ऐसे में कहीं ना कहीं बिहार की जनता एक नया विकल्प चाहती है, नए विकल्प की तलाश में बिहार की जनता है और कहीं ना कहीं ऐसी जनता को लगता है कि कहीं कोई हमको रास्ता दिखा रहा है, हमारी बातों को लेके आंदोलन खड़ा कर रहा है, हमसे आके मिल रहा है, हमारी समस्याओं को जान रहा है। क्योंकि बिहार में समस्याओं का अंबार है। आज भी बेरोजगारी चरम पर है, शिक्षा व्यवस्था की स्थिति बहुत खराब है, स्वास्थ्य सुविधा की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। कुछ फ्रंट पर nitish kumar ने बेहतर काम किया है, सड़क के मुद्दे पर उन्होंने बेहतर काम किया, बिजली के मुद्दे पर बेहतर काम किया, लेकिन शिक्षा के स्तर पर उनका काम बहुत अच्छा नहीं रहा। आज भी शिक्षा की क्वालिटी जो है बहुत बिहार में बहुत अच्छी नहीं है। हम लोग पुराने जमाने में जब देखते थे, जब हम लोग पढ़ते थे स्कूल कॉलेज में, तो ये अच्छे अच्छे शिक्षक मिलते थे। आज बड़े अच्छे शिक्षकों की बड़ी कमी है, क्योंकि जिस तरह के शिक्षक बहाल हो रहे हैं वो क्वालिटी शिक्षक है नहीं। लेकिन बिहार की स्थिति जो है, बिहार की स्थिति आज भी सोचनी है। सोचनी इस मुद्दे में है कि जब बिहार के लोग, तमाम लोग, अगर आप दिल्ली में रहते हैं या दुनिया में कहीं आप जाएंगे तो लोग कहेंगे कि भाई बिहार के लोग दुनिया भर में जहां भी रहते हैं अपनी एक पहचान बनाते हैं, दुनिया भर में अपने बल के पराक्रम के बदौलत अपनी एक छवि बनाते हैं, उस देश को या उस राज्य को बेहतर बनाने में उनका योगदान रहता है, लेकिन अपने राज्य को बेहतर नहीं बना पा रहे हैं। वो आर्यभट्ट की भूमि, महात्मा महावीर की भूमि, गौतम बुद्ध की भूमि, गुरु गुरु गोविंद सिंह की भूमि, अशोक की भूमि, चंद्रगुप्त चाणक्य की भूमि, ऐसे भूमि में जहाँ कभी शिक्षा का केंद्र होता था नालंदा, कभी शिक्षा का केंद्र होता था वैशाली, दुनिया भर के लोग पढ़ने आते थे, ए, नालंदा में पढ़ने आते थे, लोकतंत्र की जननी वैशाली रही। ऐसे बिहार में आज भी बदहाली है, आज भी बेबसी है, आज भी यहाँ के लोग पलायन कर रहे हैं, आज भी बिहार से बाहर जाकर नौकरी की तलाश में लोग घूम रहे हैं, अपने बूढ़े माँ बाप को छोड़कर, अपने बे अपनी बहन को छोड़कर, अपने अपनी पत्नी को छोड़कर लोग कम पैसे की नौकरी में जाते हैं दूसरे राज्य में, तमिलनाडु में, आंध्र प्रदेश में, केरल में, लक्षद्वीप में, जहां भी आप जाएंगे, देश के जिस कोने में जाएंगे, लेह लद्दाख में आपको बिहारी मिलेंगे।
नहीं, यही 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 सवाल यही सवाल विनय जी प्रशांत किशोर तो उठा रहे हैं लोगों के सामने।
तो ऐसे में तो इसीलिए तो प्रशांत प्रशांत नहीं तो प्रशांत नहीं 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 जो प्रशांत किशोर जिन मुद्दों को उठा रहे हैं वो मुद्दे तो जेन्युइन मुद्दे और लोगों को अब लोगों को देखिए, लेकिन लोगों को नहीं, प्रशांत प्रशांत किशोर जगाने का काम अभी भी नहीं नहीं अभी भी
यही बात तो बीजेपी को भी खल रही है, जेडीयू को भी खल रही है और आरजेडी को भी खल रही है। नहीं, पर लोगों के पास विकल्प नहीं था ना। लोगों के पास लोगों के पास लोगों के पास वही मैं कह रहा हूं कि लोगों के पास एनडीए और महागठबंधन के अलावा कुछ सोचने का विकल्प नहीं था ना। सवाल यह है।
नहीं नहीं जगाने का जगाने का काम, हम तो इसको कह रहे हैं कि जाग जगाने का काम कर रहे हैं, क्योंकि बिहार की राजनीति में जात के बंधन में बंधी हुई है, जात के नाम पर वोटिंग होती है। तो अगर इससे ऊपर उठकर अपने भविष्य के लिए बेहतर उम्मीदवार का चयन करते हैं, देखिए कई बातें हैं, कोई बातें हैं जो है प्रशांत किशोर कहते हैं भाई दसवीं पास से आप क्यों, तो आप उनकी बातों से सहमत भी हो सकते हैं और असहमत भी हो सकते हैं। अब आप तमिलनाडु में कामराज थे जो केवल छठी क्लास तक पास स्कूली शिक्षा उनकी थी, नहीं छह नहीं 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 मैंने सातवीं में गए थे, सातवीं पास नहीं कर पाए, उनकी स्कूली शिक्षा छह सालों की हुई थी।
सातवीं सातवीं मेरी जानकारी में सातवीं, हाँ जी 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 हाँ।
तो छह साल स्कूली शिक्षा के बाद जब वो बावन में बने मुख्यमंत्री बने मद्रास के, तो दस ग्यारह साल मुख्यमंत्री रहे और वो पहले ऐसे मुख्यमंत्री थे देश के जो अंग्रेजी नहीं जानते थे।
अंग्रेजी बिना जाने वाले उस समय देश के एकमात्र मुख्यमंत्री थे, तो उन्होंने सबसे बेहतर काम करके दिखाया। फिर कांग्रेस के प्रेसिडेंट रहे, उनका कामराज योजना कांग्रेस में चली। तो ऐसा ऐसी बात नहीं कि कम पढ़े लिखे को आप बेहतर नहीं कर सकते, बेहतर समाज में कोई भी कर सकता है, लेकिन बेहतर करने की मन आपकी इच्छा शक्ति होनी चाहिए। जहां आपकी इच्छा शक्ति होगी वहीं आप बेहतर कर सकते हैं। tejashwi yadav भी क्रिकेट खेलते रहे, क्रिकेट के कारण उनकी पढ़ाई पूरी नहीं हो पाई, तो इसलिए वैसा हम नहीं मानते हैं, लेकिन आपकी इच्छा शक्ति हो कि हम बेहतर बिहार का निर्माण करें। और जहां तक नौकरी का सवाल है, चाहे जो भी हो या जो भी कारण रहे, nitish kumar ने जितनी भी नौकरियां दी, लेकिन कहीं न कहीं बिहार के जनमानस में ये बात गया कि tejashwi yadav के कारण नौकरी मिल रही है।
नहीं, चलिए,
ये परसेप्शन का खेल है।
Vinay ji point taken, Vinay ji point taken. चूंकि प्रीति पूरा अपना बात रख नहीं पाई थी, मैं एक सवाल और ऐड कर देता हूं। प्रीति, कहा जाता आपकी पार्टी के लिए कि जो जो लोग अन्य दलों में बेरोजगार थे, जिनको जगह नहीं मिल रही थी, वो आपके पार्टी में पहुंच गए और इस वजह से उनको काम मिल गया है। तो कई लोग ये कहकर के आपकी पार्टी का मजाक उड़ाते हैं। सवाल फिर वही उठ रहा है कि आप भी क्या नए नए सपने दिखा रहे हैं और आपको लग रहा है कि जनता आपकी बातों में आ रही है?
जनसुराज तो जनता को जगाने का काम कर रहा है। जनता अब समझने लगी है कि हमारे लिए क्या जरूरी है। अगर हम शिक्षित नहीं होंगे तो हमें रोजगार कैसे मिलेगा। तो यदि एक बार जनता सशक्त हो जाएगी तो वो खुद समझ पाएगी कि कौन सी पार्टी हमारे लिए अच्छी है। और जैसे आज हम भाजपा और राजद को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं बदहाल बिहार के लिए, वैसे जनता ये भी समझेगी अगर जनसुराज अपना वादा पूरा नहीं करती है तो उन्हें भी वो बाहर जाने का रास्ता दिखाएगी। प्रशांत किशोर तो ये भी कहते आए हैं ना कि यदि मैं अपनी बातों पर खरा नहीं उतरा तो आप सवाल पूछने का हक है, हमें सरकार से बाहर निकालने का हक है। तो अभी तो खैर पार्टी नहीं बनी है, पार्टी बनने की प्रक्रिया चल रही है और पार्टी भी इसीलिए बनाई गई क्योंकि बिहार की जनता चाहती है कि ये अभियान पार्टी में बदले और बिहार में बदलाव आए। आखिर कब, ये सवाल है। आप आप अगर बिहार जो जनसुराज से जो भी लोग जुड़ रहे हैं, अगर आप उनके बारे में जानने का प्रयास करेंगे, वो बाहर से अपने काम छोड़ छोड़ कर आ रहे हैं। आप सिर्फ उन्हीं को क्यों देखते हैं जो दूसरी पार्टियों से आ रहे हैं? आप ये भी देखें कि कितने ऐसे युवा हैं जो अपनी नौकरियां छोड़ के, जॉब छोड़ के और जनसुराज में शामिल हो रहे हैं और एक नए बिहार के निर्माण के लिए अपना योगदान देना चाह रहे हैं। तो उन पर भी बात होनी चाहिए। बाकी जो दूसरी पार्टियों में ऐसे नेता जिनको लगता है कि ये पार्टियां अच्छा नहीं कर रही हैं, बिहार में जो जरूरी मुद्दे हैं उन पर काम नहीं कर रही है और किसी न किसी बहाने से बस अपने आप को सरकार में बनाए रखने के लिए प्रयास में लगी रहती है, वैसे लोग जनसुराज से जुड़ रहे हैं। और मुझे पूरी उम्मीद है कि आने वाले समय में जनसुराज और मजबूत होगा और आगे चल चल करके बिहार के निर्माण के लिए, बिहार के विकास के लिए एक अहम भूमिका निभाएगी।
मनीष जी, आप कुछ बोलना चाह रहे हैं? हाँ बोलिए।
देखिए, बहन हमारी बैठी हैं जन सुराज की प्रवक्ता, मेरी पूरी शुभकामनाएं हैं उनके लिए, उनके उज्जवल राजनीतिक भविष्य की भी मैं पूरी तरीके से उनको शुभकामनाएं देता हूं। मुझसे भी जन सुराज वालों ने संपर्क किया था पंकज जी, मैं आपको बताऊं, अभी बहन ने कहा कि बहुत लोग नौकरी छोड़कर आ रहे हैं, यह बड़ा गंभीर विषय है पंकज जी। एक तरफ हम मुद्दा दे रहे हैं कि हम युवाओं को नौकरी देंगे और दूसरी तरफ प्रवक्ता बहन कह रही है कि नौकरी लोग छोड़कर आ रहे हैं। क्यों आ रहे हैं? इसीलिए कि आप मंच से कहते हैं कि इस हॉल में बैठे जितने लोग हैं, मैं दावा करता हूं कि एक साल के बाद सभी लोग सदन में बैठे हों।
इनमें से ज्यादातर लोग, इनमें से ज्यादातर लोग,
भाई मैं पंकज जी, हाँ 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 तो हाँ तो वो पांच हजार लोग अगर होंगे तो उस हॉल की कैपेसिटी होगी, तो उतने सदन में संख्या भी नहीं है, तो वो तो वही अंडरस्टूड हो गया कि बात वही कही गई। और मैं तो कहता हूं आपके चैनल पे पंकज जी, मुझे दो दिन के लिए मुख्यमंत्री बना दिया जाए, देखिए मैं पूरा बदलाव कर दूं। अरे भाई, अगर मुख्यमंत्री बनना है, न करना नहीं करना ये तो बात की बात है ना, लेकिन दो दिन के लिए मुख्यमंत्री बना दिया जाए। देखिए ये चीजें जो है, मैं बन जाऊंगा मुख्यमंत्री तो ऐसे करूंगा और नहीं करूंगा तो आप हमको बताइएगा। देखिए इस देश ने बिहार के ही अंदर बहुत ऐसी पार्टियों को देखा और बहुत ऐसी पार्टियों का जलवा देखा है, कई ऐसे नेताओं का जलवा देखा है, हेलीकॉप्टर पर घूमते हुए भी देखा, भीड़ लगाते हुए भी देखा। अभी कह रही थी कि बिहार को क्या मिला, बाईस हजार करोड़ रुपए का बजट था जब यहां सरकार सत्ता परिवर्तन हुआ था दो हज़ार पांच में, और आज एक लाख बासठ तिरसठ हजार पैंसठ हजार करोड़ का बजट पे बिहार चल रहा है।
मुझे लगता प्रमोद जी जवाब देंगे इस बात का, प्रमोद जी जवाब देंगे।
मैं, मैं, मैं कहूंगा आज गंगा
जी हाँ। हम्म
देखिए मनीष जी जो बोल रहे हैं, जब दो हज़ार, दो हज़ार चार तक जो है केंद्र में भारतीय जनता पार्टी और एन डी ए की सरकार थी, उस समय बिहार को केंद्र से कितना राशि मिलता था?
पे जितने पुल बने हैं, आज बिजली की उपलब्धता जितनी हुई है,
पच्चीस हजार करोड़ रुपया। लेकिन जब यू पी ए वन की सरकार बनी दो हज़ार चार में, सुन, यू पी ए वन की जब सरकार बनी तो उसी साल जो है डेढ़ डेढ़ नहीं नहीं डेढ़ लाख करोड़ रुपया केंद्र सरकार ने देने का काम किया।
अरे बोल मत मोदी बोल के फटके मत, उसके बाद दस साल आप सरकार में थे।
और यू पी ए वन की सरकार ने जो दिया बिहार को, जब हमारे नेता आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी जब रेल मंत्री बने तो कई कल कारखाने देने का काम किया। और जब रघुवंश बाबू ग्रामीण विकास मंत्री थे तो उन्होंने एक हजार की आबादी वाले गांव के बसावट तक पहुंच पथ पहुंचाने का काम किया, एस एच को एन एच में कन्वर्ट करने का काम किया। उसके अलावा आप देखिए कि मनरेगा, काम के बदले अनाज, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, ग्रामीण विद्युतीकरण योजना, सुन लीजिए, त्वरित ग्रामीण जलापूर्ति योजना, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन, तो ये सब जो सर्व शिक्षा अभियान, ये सब जो योजनाएं थी उसी को आप लोग भुनाने का काम किए कि दो हज़ार पाँच से दो हज़ार दस तक जो है, दो हज़ार दस तक जो काम हुआ, जो बदलाव आया, जो बदलाव आया वो केंद्र की यू पी ए वन की सरकार की देन थी।
अरे भाई, जनता तक योजनाएं कितनी पहुंची प्रमोद जी? अरे अरे भाई, आप आपकी एक सौ पच्चीस आपकी आपकी छियानवे केंद्रीय योजनाएं टोटल थी तब मनमोहन सिंह की सरकार में, और हमारी सरकार में पिछले दस वर्षों में लगभग योजनाएं काम कर रही है।
और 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 सुन लीजिए मनीष जी, जब दो हज़ार दो हज़ार पंद्रह में प्रधानमंत्री जी ने जो घोषणा किया, एक एक सेकंड एक सेकंड सुन लीजिए ना, एक लाख एक लाख पैंसठ हजार करोड़ का जो विशेष पैकेज का घोषणा किए दो हज़ार पंद्रह में, सुन लीजिए, बता रहे हैं ना, सुनिए, अरे सुनिए ना पहले बात को मनीष जी, थोड़ा धैर्य रख करके सुन लीजिए।
योजना मत गिनाइए प्रमोद जी, आप यह बताइए कि धरातल पर कितनी योजनाएं उतरी? प्रमोद जी, अरे गंगा पर कितने पुल बने प्रमोद जी? प्रमोद जी, गंगा पर कितने पुल बने? बिजली मनमोहन सिंह के दस वर्षों में बिजली बिहार में घंटे रही।
एक लाख पैंसठ हजार करोड़ क्या बिहार को मिल गया? और बिहार को यदि मिला तो नीति आयोग के रिपोर्ट में बिहार पिछले पायदान पर क्यों है?
आप भटक रहे हैं, मैंने बजट की बात
कहाँ गया वो एक लाख पैंसठ हजार करोड़
अच्छा
की है।
रुपया?
ठीक, हाँ, आप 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 अब आप सवाल पूछ लिए, मुझे लगता है मनीष जी जवाब देंगे आपको, फिर प्रीति जी जवाब देंगी क्या हुआ।
और पुनः जो है पुनः जो है
हाँ बिल्कुल, मैं ये
मन,
रिपैकेजिंग करके
कह रहा था प्रमोद
मनीष जी को
पुरानी योजनाओं
जी,
बोलने दीजिए प्रमोद जी, अब आपने बहुत सारा जवाब सवाल पूछ लिया, मनीष जी जवाब देंगे।
को रिपैकेजिंग,
प्रमोद जी मैंने कहा, मैंने एक लाख पैंसठ हजार करोड़ का कोई पैकेज की बात नहीं की, वो तो एक लाख पच्चीस हजार ही है जो नरेंद्र मोदी जी ने दिया था। मैंने बजट का आकार बिहार का बताया था कि बाईस हजार करोड़ रुपया का बजट जब छूटा था, जहां से एन डी ए की सरकार सत्ता में आई थी दो हज़ार पाँच में, वहां से लेकर और आज एक लाख इकसठ बासठ हजार करोड़ रुपए का बजट बिहार में है। गंगा पर कितने ब्रिज बने, रेलवे का कितना दोहरीकरण हुआ, बिजली की, अरे भैया,
लेकिन नीति आयोग के रिपोर्ट में बिहार पिछड़ी क्यों है, इसका जवाब कौन देगा? लगातार डबल इंजन की सरकार है पिछले सत्रह अठारह सालों से, बीच के अगर कुछ कालखंड को महीना और सत्रह महीना तो लगातार आपकी सरकार रही है।
अरे दस वर्ष आप भी डबल इंजन में थे ना प्रमोद जी, मनमोहन सिंह की सरकार थी ना। अरे
तो आज नीति आयोग का ही रिपोर्ट है, आप ही का रिपोर्ट है, ये मेरा रिपोर्ट नहीं है, राष्ट्रीय जनता दल ने ये नहीं तैयार किया है।
तो सुन तो बिहार, प्रमोद जी सुन तो लीजिए ना, फिर बोलिएगा, ऐसे कैसे कोई बनेगा, ऐसे तू तू
बिहार अंतिम पंक्ति पायदान पर क्यों खड़ा है? सतत विकास लक्ष्य के द्वारा जो जारी
प्रमोद जी प्रमोद जी
मैं करेंगे।
किया गया है, गरीबी उन्मूलन।
प्रमोद जी प्रमोद जी आप बोलने दीजिए, आपने बहुत कुछ कह दिया, अब उनको बोलने दीजिए, दो मिनट बोलने दीजिए।
देखिए, विषय आज का राजद और भाजपा नहीं है, आप फिर भटक रहे हैं। यहाँ आज का विषय जो है वह जनसुराज का विषय है। आपको प्रमोद जी पहले तो बताया, हम लोग हम और आप तो लड़ते रहेंगे, जनसुराज क्या परिवर्तन ले आएगा सत्ता में आने के बाद।
एक
और मैं देखिए पंकज जी, मैं एक दिन जो अभी अभी जस्ट बक्सर से, मैं बहुत ज्यादा ज्यादा समय नहीं लूंगा, मैं संक्षेप में निकलूंगा। बक्सर के जो अभी सांसद बने हैं, मैं मैं उनका एक दिन एक न्यूज चैनल पे इंटरव्यू सुन रहा था। उन्हीं के एक व्यक्ति अभी जनसुराज में भी है, आनंद मिश्रा जी आए हुए हैं। ये लोग कहते थे चुनाव में कि मैं ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, तिल तारे तोड़ कर ले आऊंगा, पहाड़ उखाड़ कर ले आऊंगा। उस दिन एक चैनल को जब इंटरव्यू कर रहे थे तो कह रहे थे कि सांसद किसी एक लोकसभा क्षेत्र का नहीं होता, सांसद पूरे देश का होता है और जब पैसा आएगा, केंद्र सरकार देगी, तब तो विकास होगा ना। देखिए, अरविंद केजरीवाल जी सत्ता में आने के पहले कहते के थे कि हरियाणा को पानी देना चाहिए, पंजाब हम आएंगे तो इतने झील बन जाएंगे, इतने नहर बन जाएंगे। भाई ऐसा है, आप जनता को बेवकूफ कितना दिन तक बनाएंगे? राज्य सरकार की अपनी एक क्षमता होती है, राज्य सरकार का रेवेन्यू कलेक्शन बिहार में जितना अगर मान लिया जाए प्रशांत किशोर जी मुख्यमंत्री बन जाएंगे, भाई रेवेन्यू कलेक्शन जब तक नहीं करेंगे और किससे करेंगे रेवेन्यू कलेक्शन? जनता पर टैक्स का बोझ जब तक नहीं देंगे, विनय जी यहां बैठे हुए हैं पत्रकार के रूप में, बता दें अगर मैं गलत बोल रहा हूं, अगर जनता पर टैक्स नहीं देंगे, आज बिहार अपने से बत्तीस तैंतीस लाख करोड़, मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए ना, फिर बीच में रुक जाएगा जी, प्लीज सेकंड दे दीजिए हमको।
नहीं, देखिए देखिए मनीष जी मनीष जी मनीष जी मनीष जी हाँ नहीं हाँ
मैं ये कहना चाहता हूं, कोई राज्य जब तक आत्मनिर्भर नहीं बनेगा, स्वावलंबी नहीं बनेगा, तब तक वह जनता की अपेक्षाओं को पूरी तरह से कैसे पूरा कर सकता है?
नहीं, आप आप आपने आप आपकी पूरी बात समझ में आ गई, आपकी पूरी बात समझ में आ गई, आपकी पूरी बात समझ में आ गई।
और समझ में
सवाल यही उत्पन्न होता है ना कि बत्तीस तैंतीस साल से बिहार की सत्ता लालू प्रसाद, राबड़ी देवी या nitish kumar के हाथ में रही है और बीजेपी भी उसमें सहभागी रही है पिछले अठारह उन्नीस साल से। सवाल यह उठ रहा है कि अगर जनता विकल्प की ओर देखने लगे तो निश्चित तौर पर जो वर्तमान गवर्नेंस है या पास्ट का जो गवर्नेंस है उसको जनता के बीच उसको लेकर के कोई उम्मीद बची हुई नहीं रह गई है, तभी तो कोई विकल्प की तरफ भागता है। दिल्ली में अरविंद केजरीवाल का चुनाव हुआ तो क्यों चुनाव हुआ?
पंकज जी, पंकज जी दस सेकंड, पंकज जी दस सेकंड, पंकज जी दस सेकंड, पंकज जी दस सेकंड,
क्योंकि क्योंकि जो मौजूदा राजनीति का स्वरूप था वो लोगों को नहीं भाया। ये बात और है कि कुछ टाइम के बाद आप सवाल उठा सकते हैं, लेकिन उस राजनीति को लोगों ने पसंद नहीं किया, तभी तो भ्रष्टाचार के आड़ में और बहुत तरह की कहानी। सवाल फिर वही उठ खड़ा हो रहा है, सवाल फिर वही उठ खड़ा हो रहा है।
पंकज जी दस पंकज जी दस सेकंड दे,
मैं चाहूंगा विनय जी इसमें आए और जरा क्विक आंसर दें कि जनता जनता वैकल्पिक राजनीति की तरफ क्यों देखती।
दस सेकंड, मेरा दस सेकंड ले लीजिए पंकज जी प्लीज,
मैं चाहूंगा विजय जी, विनय जी इस बात का जवाब दें। मनीष जी आप बीस सेकंड में अपनी बात पूरा करें, फिर विनय जी से मैं इस सवाल का जवाब लूंगा।
पंकज मुझे दस सेकंड, बिल्कुल। मेरा क्लेम सिर्फ पंकज जी ये है कि आप कोई नई नई पार्टी बनाते हैं और आउट ऑफ वे जाकर जनता को झूठ बोलते हैं कि मैं सत्ता में आऊंगा तो ऐसे कर दूंगा, जबकि वह आपके इस पर विनय जी जरूर प्रकाश डाले, मेरी मेरा उनसे गुजारिश है। और आप जनता को तारे दिखाते हैं, दिन में बड़े बड़ी बातें करते हैं और वह आपके अधिकार क्षेत्र में नहीं होता है, तो आप इसको कैसे माफ किया जा सकता है? विनय जी मेरे इस सवाल का जवाब आप जरूर दीजिए।
देखिए, देश की राजनीति, देश की राजधानी दिल्ली है। दिल्ली में तीन तीन बार केजरीवाल को समर्थन वहां की जनता ने दिया। क्यों दिया? उन्होंने काम किया, कुछ काम करके उन्होंने दिखाया। बिजली के सेक्टर में काम किया, शिक्षा के सेक्टर में काम किया, स्वास्थ्य के सेक्टर में काम किया। आज दिल्ली के अस्पतालों में आप चले जाइए, मामूली खर्च पर आपका इलाज हो जाएगा। वैसी सुविधा आज बिहार में नहीं है। अब जो हम कामराज की बात कर रहे थे, जब कामराज बने थे तमिलनाडु के मद्रास के मुख्यमंत्री बने थे चौवन में, तो उन्होंने हर गांव में प्राथमिक स्कूल खोलने का काम किया और ग्यारहवीं क्लास तक निःशुल्क शिक्षा व्यवस्था और अनिवार्य शिक्षा, सबके लिए शिक्षा और अनिवार्य और निःशुल्क, कोई पैसा नहीं लगना है। इसके अलावा उन्होंने मध्याह्न भोजन की योजना शुरू की कि बच्चे उसके कारण स्कूल आए। देश में पहला मध्याह्न भोजन की योजना तमिलनाडु से शुरू हुई और कामराज को इसका श्रेय। और तमिल भाषा में उन्होंने पढ़ाई शुरू की। आज भी तमिल भाषा में वहां जो हम लोग कहते हैं कि भाई अपनी मातृभाषा में पढ़ाई होनी चाहिए, आज भी इंजीनियरिंग मेडिकल की पढ़ाई अपनी मातृभाषा में नहीं होती है। अगर वो अपनी मातृभाषा में हो, जैसे हिंदी में और जो अन्य भारतीय भाषाएं उन भाषाओं में हो, तो बच्चों को समझने में आसानी होगी, उनको सहूलियत मिल। तो जरूरत जो जिन चीजों की आवश्यकता है उन चीजों को अगर सरकार करेगी तो सरकार की जय जय होगी, जो भी व्यक्ति करेंगे, जो भी पार्टी करेगी। जब ये चीजें नहीं होती है, जनता की आकांक्षाएं हैं, जनता की उम्मीदें हैं, क्योंकि लोकतंत्र में सबसे बड़ी ताकत है वोट की ताकत। वोट से हम किसी को मुख्यमंत्री बनाते हैं, किसी को प्रधानमंत्री बनाते हैं और किसी को सबसे ज्यादा, क्योंकि हम अपने वोट की कीमत को जानते हैं और हम किसी को बना देते हैं, बना देने के बाद वो सब शक्तिमान होता है। वो चाहे तो जनता की भलाई के लिए काम कर सकता है, जनता की भलाई के जन, जनता के उत्थान के लिए काम कर सकता है। लेकिन जब नहीं होता है तब लोगों को लगता है कि कोई वैकल्पिक रास्ता, और वैकल्पिक रास्ता कई बार ऐसा आप देखें, आंध्र प्रदेश में रामाराव का उदय हुआ, अगर उस घटना को याद करिए किस तरह से रामाराव का उदय हुआ और एक, एक एकदम से रामाराव छा गए और कांग्रेस वहां खत्म हो गई। कई राज्यों में इस तरह की बातें हैं। भारतीय जनता पार्टी का भी उदय जो कहिए तो ये बहुत बड़ी बात है। जब भारतीय जनता पार्टी बनी थी अस्सी में, तो जो पहला चुनाव भारतीय जनता पार्टी अटल जी के नेतृत्व में देश में लड़ा और केवल दो सीटें चौरासी में भारतीय जनता पार्टी को। आज भारतीय जनता पार्टी देश की सबसे बड़ी पार्टी है, भारतीय जनता पार्टी दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है, सबसे ज्यादा विधायक और सांसद उसके हैं। तो इस तरह से जब विकल्प तो जनता चुनती है और विकल्प बनाती है, क्योंकि जनता महान है और जनता जानती है कि हमको क्या करना चाहिए। और भारत की जनता को आप देखेंगे हर अवसर पर उसने अपना फैसला लिया है। लगता है लोग कि भाई जनता नहीं समझती है, लेकिन मैं
नहीं विनय जी, विनय जी, विनय जी आ, आपने अपनी बात कह दी। मैं प्रमोद जी आपसे भी पूछना चाहूंगा, आपकी पार्टी में भी इस बात को लेकर के डर है और tejashwi yadav जो पद यात्रा करने जा रहे हैं उसमें यह भी एक प्रमुख वजह है कि अपने वोट को कंसोलिडेट रखा जा सके, अपने समर्थकों को अपने साथ जुड़े रखने के लिए भी tejashwi yadav मैदान में उतर रहे हैं। पंद्रह तारीख के बाद यात्रा की बात की जा रही है और आर जे डी के भीतर भी दो बात की चर्चा बहुत तेज है। एक तो उत्तर बिहार में यादव और मुसलमान आर जे डी के साथ इंटैक्ट नहीं रहे और उत्तर बिहार में यही वजह रही कि कई जगह आप बुरे तरीके से हारे, आपका कोर वोट बैंक आपके साथ नहीं रहा, चाहे वो मधेपुरा हो, मेरा मतलब है सहरसा हो, चाहे मधुबनी हो, हर जगह आप हारे, दरभंगा में हारे, तो आपका कोर वोट बैंक आपके साथ नहीं रहा। और दूसरी बड़ी बात जो लोगों को समझ में आ रही है, आपके नेता को समझ में आ रही है कि प्रशांत किशोर से बड़ा डेंट पहुंच सकता है। कई लोगों का पॉलिटिकल एम्बिशन प्रशांत किशोर के पिक्चर में आ जाने के बाद जग गया है और उनको एक ठिकाना मिल गया। विकल्प के तौर पर प्रशांत किशोर देखे जाने लगे, क्योंकि प्रशांत किशोर एक बात अपनी सभाओं में अक्सर करते रहे कि लालू प्रसाद बेहतरीन पिता है, वो अपने नौवीं फेल बेटे को उप मुख्यमंत्री और मुख्यमंत्री बनाने में लगे रहते। अगर वो अपनी जाति के प्रति भी वफादार होते तो उसी जाति में सबसे टैलेंटेड व्यक्ति को वो मुख्यमंत्री बनाते, उप मुख्यमंत्री बनाते, लेकिन ऐसा तो वो करते नहीं है। वो सिर्फ अपने परिवार के लिए काम करते हैं, उसी में लगे रहते हैं। और ये बात कई जगह गांवों में लोगों को समझ में आने लगी है। क्या आपको लग रहा है कि ये चिंता आर जे डी में भी अब चरम पर है? क्योंकि आपके प्रदेश अध्यक्ष ने, ने भी इस पर चिंता जाहिर की और कई लोगों को प्रशांत किशोर की पार्टी से दूर रहने के लिए कहा, कई लोगों को पार्टी से निकाला भी, क्योंकि आपकी पार्टी से भी कई लोग उनके साथ जा रहे हैं। क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए पंकज जी, आपने एक साथ कई सवाल करने का काम किया। तो मैं सबसे पहले बताऊं कि पंद्रह अगस्त के बाद जो प्रस्तावित है हमारे नेता आदरणीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी का जनता के बीच जो जाने का कार्यक्रम जो है, तो ये कार्यक्रम आज तय नहीं हुआ है। ये कार्यक्रम आफ्टर चुनाव जो है, लोकसभा चुनाव के बाद ही ये कार्यक्रम तय हुआ था कि हम पंद्रह अगस्त के बाद फिर हम जनता के बीच में जाएंगे और जो वर्तमान में जो समस्याएं हैं, चाहे वो जन सरोकार का जो भी मामला है, जो मुद्दे हैं, जो ज्वलंत समस्याएं हैं, उन तमाम समस्याओं को लेकर के हम जनता के बीच में जाने का काम करेंगे। और अभी दो दिन पहले ही हमारे नेता आदरणीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सारी बातों को स्पष्ट करने का भी काम किया। उन्होंने बतलाया कि कैसे विशेष राज्य के दर्जे को बिहार की जो बहुप्रतीक्षित मांग थी उसको केंद्र सरकार ने नकारने का काम किया और उसके बदले जो है विशेष पैकेज को के को दे, की घोषणा की, जो एक पुरानी योजनाओं का ही रिपैकेजिंग करके उसको देने का काम किया गया। एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात हो गई कि जो सत्रह माह के अल्पकाल में जातीय जनगणना जनगणना या सर्वे कराया गया और उसके आधार पर जो पाया गया कि बिहार की जो है चौरानवे लाख परिवार जो हैं उसकी मासिक आमदनी मात्र छह हजार रुपया से कम है, तो तैंतीस प्रतिशत जो बिहार की आबादी है, तो ये समझने की बात है। तो आरक्षण का दायरा भी उस अल्पकाल में बढ़ाया गया, पैंसठ प्रतिशत किया गया और ई डब्ल्यू एस को दस परसेंट यानी कि पचहत्तर प्रतिशत किया गया। और हमारे नेता आदरणीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी लगातार मांग करते रहे कि इसको नौवीं अनुसूची में शामिल किया जाए, लेकिन केंद्र सरकार ने इसको अनसुना कर दिया और रिजल्ट सामने है। आप देख रहे हैं पटना उच्च न्यायालय के द्वारा इसको रद्द कर दिया गया है। तो कई ज्वलंत मुद्दे हैं। उसके अलावा आप देखिए कि किस प्रकार से लॉ एंड ऑर्डर कोलैप्स है। आप चारों तरफ देखिए, बिहार की राजधानी पटना की ही हम बात कर लें, गोलियों की तड़तड़ाहट अक्सर सुनाई पड़ती है, चाहे लूट हो, हत्या हो, बलात्कार की घटनाएं हैं, ये बहुत बढ़ गई हैं। उसके अलावा आप देखिए एक पखवाड़े में देश का एकमात्र ऐसा राज्य है बिहार जहां दर्जनों पुल पुलिया बह गए, भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गए। तो आप इन तमाम चीजों को लेकर के हमारे नेता आदरणीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी जनता के बीच जाने का काम कर रहे हैं। और आप कह रहे हैं कि प्रशांत किशोर जी लगातार हमला कर रहे हैं, तो प्रशांत किशोर जी क्या, बिहार की कोई भी ऐसी पार्टी नहीं है, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी हो, जनता दल यूनाइटेड हो या दूसरे अन्य पार्टियां हैं, वो लगातार वो जानते हैं कि लालू प्रसाद यादव जी यहाँ के सबसे बड़े नेता हैं, देश के बड़े नेता हैं, इन पर ही हमला करने का वो प्रयास करते हैं। हमारे नेता आदरणीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी जब आईना दिखलाने का काम करते हैं, चाहे किसी विषय पर, चाहे लॉ एंड ऑर्डर का सवाल हो, चाहे पुल पुलिया के गिरने का सवाल हो,
चलिए, हाँ, आ, आ, आप आपने आ, आपने अपनी बात रख दी, आपने अपनी बात रख दी।
तो ये बैठे हुए लोग सीधा जो है विपक्ष को ही आईना।
मैं मैं प्रीति के पास जाना चाहूंगा। प्रीति, क्या आपको ये बात समझ में आ चुकी है कि जो लालू प्रसाद सजा याफ्ता रह चुके हैं, सजा याफ्ता हैं, वो उनकी पार्टी अगर भ्रष्टाचार की बात करेगी तो जनता उस पर यकीन नहीं करेगी? और शायद यही वजह है कि आप एक अलग वैकल्पिक रूप में एक पॉलिटिक्स को आगे बढ़ाना चाह रही हैं, आपकी पार्टी आगे बढ़ाना चाह रही है, प्रशांत किशोर आगे बढ़ाना चाह रहे हैं, क्योंकि उनको लग रहा है कि लालू प्रसाद भ्रष्टाचार के खिलाफ बोले, अपराध के खिलाफ बोले तो कौन भरोसा करेगा और क्यों करेगा। इसलिए आपको लग रहा है कि ठीक है जाति पाति की राजनीति की जाए, क्योंकि बिहार में जाति एक सच्चाई है, इसलिए आपने ये चूज किया कि हर साल फलां जाति से अध्यक्ष होगा। लेकिन आप ये बात समझ रही हैं, आपकी पार्टी ये बात समझ रही है कि लालू प्रसाद अपराध पर बोले कोई नहीं मानेगा, उनकी पार्टी अपराध पर बात करे कोई नहीं मानेगा, उनकी पार्टी भ्रष्टाचार पर बात करे क्योंकि खुद राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद हैं, तो इसको जनता यकीन नहीं करेगी। इसलिए विकल्प के तौर पर जन सुराज पार्टी का स्कोप बनता है और इसलिए आपका कॉन्फिडेंस बहुत ज्यादा है कि लोग आपको चुनेंगे। क्या कहना चाहती हैं आप?
बिहार की समस्याएं बस इतनी भर नहीं है कि हम पलायन के रूप में जो कोरोना टाइम पे हमने कोविड के टाइम पे जो देखा, जो तस्वीर हमने देखी बिहार की, गरीबी की, भुखमरी की और लाचारी की, बस उतनी ही भर नहीं है, उससे कहीं ज्यादा है। और ये जो स्थिति बन गई है आज, वो किसके कारण है, ये तो सोचने का विषय है ना। आज अगर हमारे जो भी मौजूदा पार्टी है, अगर वो अपना काम जिम्मेदारी से कर रहे होते तो ये स्थिति नहीं होती। मैं तो हर बार यही कहूंगी कि आप हमें जाति में उलझाएंगे, आप हमें ए टीम बी टीम कहेंगे, लेकिन हम सिर्फ और सिर्फ शिक्षा, रोजगार और बिहार के विकास की बात करेंगे। और जहां तक मैं मनीष जी की बात में जो वो मुझ पर ये आरोप लगा रहे हैं कि हमारी पार्टी या हमारा अभियान जो है वो रोजगार की बात करता है और आप ये कह रही हैं कि नौकरी छोड़ के लोग आ रहे हैं, तो शायद मनीष जी ने मेरी बात अच्छे से नहीं सुनी। मैं ये कहा कि बाहर जो नौकरी करते हैं, जो खुद सशक्त हैं और वो योगदान देना चाहते हैं बिहार को, वो बिहार लौट रहे हैं। यदि ऐसे लोग जो खुद में सामर्थ्य रखते हैं कि वो दूसरों के लिए, समाज के लिए, बिहार के लिए कुछ कर सकते हैं, उन्हें जरूर आना चाहिए और शामिल होकर के इस अभियान में जुड़ना चाहिए। और मनीष जी ने ये कहा कि वो उनके पास भी प्रस्ताव गया था या उनसे संपर्क किया गया था। मैं तो मनीष जी को भी कहूंगी कि आप भी आइए और नए बिहार के निर्माण में आप भी अपना योगदान दीजिए।
नहीं, पर विनय जी, मनीष जी आप कुछ कहना चाह रहे हैं? हाँ बोलिए।
नहीं, मैं ये कहना चाह रहा था कि अभी बोल रही थी कि जातिवादी से दूर होकर बहन जैसा बोल रही थी, इस पार्टी ने पहले से तय कर दिया हो कि हर साल में पहले साल किस जाति का अध्यक्ष होगा, दूसरे साल किस जाति का अध्यक्ष होगा। जो पार्टी यह तय करके इस प्रकार से जाति को ए, मतलब फोकस किया हो और जिसने ये नहीं बताया हो कि किस जाति का मुख्यमंत्री किस साल होगा। देखिए क्या होशियारी है, राजनीतिक कुटिलता कितना बढ़िया है पंकज जी, आप इसको समझ सकते हैं। मुख्यमंत्री किस जाति का होगा हर साल ये नहीं बताया गया, क्योंकि वो तो फिक्स है, वो तो तय है, लेकिन अध्यक्ष किस जाति का किस साल होगा ये देखिए टोटल ऑल are मतलब टोटल पॉलिटिक्स है, पॉलिटिक्स से ज्यादा कुछ नहीं है। और ये जो चीजें बदलने की जो बात हो रही है, परिवर्तन की जो बात हो रही है ना, वो बातें सिर्फ और सिर्फ अपने निजी स्वार्थ के लिए हो रही है। जिन लोगों ने किसी न किसी रूप से सत्ता में आकर सत्ता को नजदीक से देखा, सत्ता को नजदीक से समझा, वो खुद से सत्ता करने की जो एक रणनीति बना रहे हैं, स्वागत है, ऐसा नहीं है बिहार की जनता तय करेगी, मैं ये नहीं कहता कि गलत है, लेकिन हाँ आप अगर सवाल खड़े करेंगे विकास पर तो बिहार बहुत बदला। और एक चीज पंकज जी मैं कहना चाहूंगा, लास्ट में संक्षेप में कहना चाहूंगा, अगर बिहार के विकास की बात कर रहे हैं और उसमें देखिए दस वर्षों में पूरा देश विकसित हुआ है, उसी रफ्तार में बिहार का भी डेवलपमेंट हुआ। अब नीति आयोग के कई पॉइंट्स बिहार के लिए अच्छे नहीं है, यह इस बात को स्वीकार करता हूं, लेकिन विकसित तो पूरा देश हुआ है ना। अगर आप यहाँ की इकोनॉमी और अमेरिका की इकोनॉमी को देखेंगे तो उस स्पीड में, उस रेशियो में कहीं ना कहीं अगर अन्य राज्य आते हैं तो बिहार भी तो आ रहा है ना। तो हम इसको सिरे से खारिज नहीं कर सकते हैं, ये बात भी कड़वी सच।
चलिए चलिए पौ, पौ, पौ,
लेकिन हाँ, उसी गांधी सेतु पर जाम में हम लोग उस पार जाते थे उत्तर बिहार, आज उसी दस वर्षों में उसमें भी
नहीं ठीक है, आप आपने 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 अपनी आपने अपनी बात कह दी। विनय जी, मैं आपसे सवाल पूछना चाहूंगा, क्या जो मेरी जानकारी आपको लगता है कि एन डी ए में जरूर आ, किसी ना किसी तरह की हलचल है? nitish kumar चुनाव जल्दी चाह रहे हैं, वजह यह भी कि है कि प्रशांत किशोर ज्यादा ताकतवर होते हैं तो नुकसान ज्यादा एन डी ए का होगा, या आपको क्या लगता है कि नुकसान आर जे डी को भी हो सकता है? दोनों पार्टियां प्रशांत किशोर को लेकर के किसी ना किसी रूप में परेशान है, क्या कहना चाहते हैं आप?
नहीं देखिए, क्या कि जो बिहार का लोकसभा चुनाव हुआ उसमें आर जे डी बैकफुट पर चली गई। आर जे डी के लोग उम्मीद कर रहे थे कि बेहतर परफॉर्मेंस करेंगे, ज्यादा से ज्यादा सीटें हम जीतने में कामयाब होंगे, लेकिन केवल चार सीटें वो जीत पाए और वो भी उसमें तीन सीट में दो लोगों की बड़ी भूमिका रही। एक तो काराकाट से जो निर्दलीय उम्मीदवार हो गए थे और दूसरे निर्दलीय उम्मीदवार जहानाबाद से अरुण कुमार हो गए थे। इनके कारण उनको तीन सीटें मिल गई, वरना एक सीट आर जे डी को मिलती। तो आर जे डी में कहीं न कहीं इस बात की चर्चा है, उनके विधायकों में भी चर्चा है, उनके कार्यकर्ताओं में चर्चा है। दूसरी तरफ जो तमाम लोग ये अनुमान लगा रहे थे कि nitish kumar अब खत्म हो गए, nitish kumar फिनिश हो गए, उनका उनकी प्रतिष्ठा कम हो गई, उनकी लोकप्रियता कम हो गई, nitish kumar एक बार फिर साबित कर दिया कि भाई nitish kumar वही nitish kumar है जो दो हज़ार पाँच के nitish kumar है। उन्होंने बारह सीट जीतकर अपनी उपयोगिता सिद्ध कर दी और केंद्र में जो इस समय सरकार चल रही है उस सरकार के एक मजबूत स्तंभ है। और भारतीय जनता पार्टी जो मोदी की गारंटी देता था पहले, अब एन डी ए की गारंटी दे रहा है। फर्क ये है। तो इसमें nitish kumar की प्रतिष्ठा बढ़ी है, nitish kumar की ताकत बढ़ी है। ऐसे में हो सकता है nitish kumar चाहे कि जो अभी हमारी ताकत बढ़ी है, जो हमारी प्रतिष्ठा बढ़ी है, हम बेहतर ज्यादा से ज्यादा अलायंस में सीटें लेकर अपनी मज, अपने को मजबूत करें। हो सकता है उस चुनाव में जाए, इस पर चर्चा हो सकती है और हो रही होगी। अब क्या निर्णय लेंगे वो तो नरेंद्र मोदी और nitish kumar जानते होंगे, क्योंकि दोनों बहुत दोनों के पेट से बात निकालना बहुत कठिन काम है। हम लोग बहुत न, न, लंबे समय तक nitish kumar को भी कवर किए, nitish kumar से बात निकलवाना बहुत मुश्किल काम। लेकिन कहीं न कहीं ये खिचड़ी जरूर पक रही होगी कि इससे लोकप्रियता का जो और दूसरी तरफ आप देख रहे हैं कि संसद में इंडिया गठबंधन काफी चढ़ा हुआ है, तो ऐसे में इंडिया गठबंधन ज्यादा चढ़े उसके पहले हो सकता है बिहार में चुनाव कराकर फिर से एक बार एन डी ए की सरकार बना ले, ये पहल हो सकती है।
ये पहल हो सकती है। चलिए, अब जो मेरी जानकारी थी मैंने शेयर किया। एन डी ए में भी हलचल है, आर जे डी भी परेशान है। फिर सवाल वही उठ खड़ा होता है कि क्या आने वाले विधानसभा चुनाव में प्रशांत किशोर की पार्टी जन सुराज पार्टी एक नए विकल्प के रूप में सामने आएगी? क्या उसकी राजनीतिक ताकत की चर्चा जो अभी हो रही है वो वाकई ताकत के रूप में उभर करके सामने आएगी? जो भी होगा हम जरूर बताते रहेंगे। मनीष पांडे आपका, प्रमोद कुमार सिन्हा जी आपका, प्रीति नंदनी, विनय कुमार जी, आप सभी लोगों का बिहार की बात में शिरकत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और शुक्रिया। तो बिहार की बात में इतना ही। ताज़ा तरीन खबरों के लिए आप लगातार देखते रहिए टीवी नाइन। धन्यवाद, नमस्कार।